तो देखो दोस्तों कैसे मैंने इन तीन दिन के अंदर बहुत अच्छा प्रॉफिट जनरेट किया है। जैसे कि मैंने स्टार्टिंग में आपको बता देता हूँ, हम निफ्टी का चार्ट लेके चले थे, मैंने निफ्टी के अंदर ही ट्रेड की है। तो दोस्तों देखो कैसे मैंने निफ्टी से ऑप्शन करके अपने इस टाइम लास्ट थ्री डेज में अच्छा प्रॉफिट जनरेट किया है। तो सबसे पहले हमने यहाँ पर देखा, एक मैं ओरिजिनल रे बना देता हूँ। यहाँ पर निफ्टी का क्या था, यहाँ पर निफ्टी का एक रेजिस्टेंस था। रेजिस्टेंस मतलब कि यहाँ से क्या हुआ, बार बार देखो निफ्टी ने यहाँ से बार बार क्या शो किया है। अगर निफ्टी का मैं दिखाता हूँ तो यहाँ यहाँ से यहाँ निफ्टी आई, फिर डाउनफॉल हुआ, फिर यहाँ निफ्टी आई, फिर डाउनफॉल हुआ, फिर यहाँ फिर डाउनफॉल हुआ, फिर एक बार इसको क्रॉस हुआ तो उसको दोबारा फिर से support बना के चली निफ्टी, यहाँ पर भी, यहाँ पर भी, यहाँ पर डाउनफॉल हुआ और दोबारा फिर से यहीं को रेजिस्टेंस मानते हुए नीचे गई और दोबारा फिर से यहीं पर, मतलब कि कम से कम फाइव टू सिक्स टाइम यहाँ से निफ्टी ने अपना डाउन ट्रेंड स्टार्ट किया है। तो सबसे पहली फर्स्ट चीज़ तो क्या थी, हमें थोड़ा सा कंफर्म हुआ कि डाउन ट्रेंड यहाँ से डाउन ट्रेंड हो सकता है। तो सबसे पहले तो मैंने ये कंफर्म किया। उसके बाद मुझे आइडिया हुआ कि यहाँ से रिवर्स ट्रेंड वापस चल सकता है, क्योंकि बहुत बार यहाँ पर निफ्टी ने इसको अपना रेजिस्टेंस बनाया है। तो ये अभी जो आपको चार्ट दिखा रहा हूँ मैं डेली टाइम फ्रेम में है। तो इसके बाद मैंने क्या किया, जिस दिन यहाँ पर मार्केट खुली, कब खुली यहाँ पर, सोलह फरवरी को। तो सोलह फरवरी को भी देखा कि बेरिश कैंडल यहाँ पर शो हुई। बेरिश कैंडल मतलब क्या शो किया इसने, इसने शो किया कि यहाँ से ट्रेंड रिवर्सल होगा और नेक्स्ट डे यहाँ से एक थोड़ा सा गैप डाउन की मान के चलो, या तो साइडवेज मान लो, पर फिर भी नीचे की तरफ हो के लिए जो इसका हाई था ना उससे नीचे की तरफ इसने हाई बनाया। अब वो क्लियर दिखा देता हूँ, जो इसका हाई था ना नेक्स्ट डे इसका हाई उससे नीचे ही रहा। तो यहाँ से थोड़ी सेकंड कन्फर्मेशन हुई हमें कि यहाँ से डाउन ट्रेंड स्टार्ट हो सकता है। तो अब इसके बाद मैं आपको फाइव मिनट के चार्ट पे लेके चलूँगा, जहाँ से हम अपने निफ्टी का ऑप्शन करते हैं। तो फाइव मिनट के चार्ट पे मैंने एक कोई ज़्यादा कैलकुलेशन यूज़ नहीं की, कोई कुछ नहीं यूज़ किया, सिर्फ ट्रेंड लाइन को फॉलो किया, रेजिस्टेंस और support, सिर्फ तीन चीज़ के सहारे मैंने इसमें अच्छा खासा प्रॉफिट जनरेट किया और एक ट्रेंड एनालाइज। अब आपको दिखाता हूँ, यहाँ पर देखा गया, उस दिन देखा गया कि मार्केट बिल्कुल एक चैनल के अंदर फ्लो है और चैनल के फ्लो आने के बाद तो यहाँ से थोड़ा सा मेरे लिए और कंफर्म हुआ ये जानना कि अभी एक डाउन ट्रेंड आ सकता है। जैसे कि यहाँ से ये एक चैनल बना तो यहाँ से डाउन डाउन ट्रेंड का थोड़ा सा और आइडिया हुआ मुझे सिर्फ ट्रेंड के अकॉर्डिंग। तो नेक्स्ट डे फिर मार्केट ओपन होती है यहाँ पे, ये देखो आपको दिखा देता हूँ। नेक्स्ट डे मार्केट यहाँ ओपन होगी। तो मैंने क्या किया, उस दिन जब ये अपना हाई किया तो यहाँ पर एक हमने बॉक्स सा बना दिया कि ये इसका हाई है और नीचे की तरफ लो जहाँ पर इसकी फुल्ली बॉडी थी उसकी एक ट्रेंड लाइन बनाई और यहाँ पर एक हमारा क्या बन गया, ये रेक्टेंगुलर बन गया। और जब इसका ब्रेक डाउन हुआ इस ट्रेंड लाइन का तो हमने यहाँ पर अपनी पोजीशन बनाई।
हमने यहाँ तक का कुछ अपना प्रॉफिट लिया था। MARKET ने यहाँ पर आकर support ली एक, यहाँ पे support लेने के बाद फिर से MARKET अप गई। आप देख सकते हो लास्ट थ्री डेज में MARKET इतनी रिस्पेक्टफुली चली है कि हमें बहुत आसान था प्रॉफिट अर्न करना। उसके बाद MARKET ने फिर एक थोड़ा सा अप ट्रेंड दिया। तो आप कभी MARKET को देखो तो MARKET ऐसा नहीं कि डायरेक्ट फॉल हो जाए, तो MARKET कुछ इस तरह का पैटर्न बना के डाउन होती है, जैसे नीचे गई थोड़ा सा ऊपर गई, फिर नीचे गई, फिर थोड़ा करेक्शन किया, फिर नीचे गई, तो इस तरह का पैटर्न हमारा बनता है। तो वही सेम हमारे साथ हुआ, पहले MARKET नीचे डाउन आई, उसके बाद एक थोड़ा सा पुल बैक आया और धीरे धीरे एक ट्रायंगल के अंदर घुस के MARKET ने नीचे की तरफ ब्रेक डाउन दिया। उसके बाद फिर से एक ट्रेंड लाइन फॉलो की MARKET ने, क्योंकि डायरेक्ट नीचे नहीं जा सकती, और उसके बाद इस ट्रेंड लाइन का बहुत अच्छी तरह से इसने ब्रेकआउट दिया। फिर से हमने एक अच्छा खासा प्रॉफिट जनरेट किया और यहाँ पर आकर थोड़ा सा जो हमारी पहले support बन चुकी थी, इसी support पर आकर उसने थोड़ा सा रेजिस्टेंस लिया। तो यहाँ पर भी हमने एक अच्छा खासा प्रॉफिट अर्न किया, किस किससे, पुट से। और ये, ये जो प्रॉफिट एरिया है, ये मैं जब लाइव स्ट्रीम चलाता हूँ तो उसमें भी मैंने शो कर दिया था कि हमारा आज का प्रॉफिट एरिया ये होगा जहाँ पर हमें अच्छा खासा प्रॉफिट मिल सकता है, क्योंकि मेरे को पता था यहाँ से डाउन ट्रेंड स्टार्ट होने लग रहा है और MARKET ने फिर से एक ट्रेंड लाइन फॉलो की है। पहले भी ट्रेंड लाइन का ब्रेकआउट हुआ था और यहाँ पर भी ट्रेंड लाइन का ब्रेकडाउन हो सकता है, तो हमारा प्रॉफिट एरिया ये बन सकता है। फिर उसके बाद भी हमने एक अच्छा खासा यहाँ पर थोड़ी सी support ली, थोड़ा सा करेक्शन किया, फिर से और डाउन गई MARKET. अब उसके बाद का दिन दिखाता हूँ आपको नेक्स्ट डे। नेक्स्ट डे में हमें क्या है, MARKET फिर अब से हमारी यहाँ से ओपन हुई, तो MARKET ने फिर वही काम किया, गैप डाउन ओपन हुई या साइडवेज मान लो, पर नेक्स्ट डे के हायर से लो थी, वही हायर लो मतलब एक डाउन ट्रेंड। तो यहाँ से MARKET ने फिर एक ट्रेंड, छोटा सा ट्रेंड बनाया और वही हमने एक ट्रेंड लाइन फिर बनाई और फिर यहाँ से MARKET डाउन गई, तो ये प्रॉफिट हमने फिर दोबारा से लिया। फिर MARKET ने एक छोटा सा ट्रेंड बनाया और फिर ट्रेंड लाइन ब्रेक डाउन की, यहाँ से ये प्रॉफिट हमने फिर लिया। तो तीन दिन से लगातार हम चार प्रॉफिट बड़े बड़े अर्न कर चुके हैं MARKET के साथ साथ, सिर्फ अपनी एक ये हमने रेजिस्टेंस के अकॉर्डिंग और support के अकॉर्डिंग और ट्रेंड और ट्रेंड लाइन, इन चार चीज़ों की हेल्प से। तो आप भी इस तरह का प्रॉफिट अर्न करने के लिए, इस तरह की एनालाइज के लिए आप हमारे लाइव स्ट्रीम के साथ जुड़ो, तो आपको पता चलेगा कि कितनी अच्छी तरह से एनालाइज होता है। आप देख सकते हो सिर्फ support, support, resistance और ट्रेंड लाइन और ट्रेंड, क्योंकि ट्रेंड आप ओवरऑल ट्रेंड देखोगे तो यहाँ से लेकर यहाँ तक का बिल्कुल डाउन ट्रेंड था, तो हमने कुछ सोचा ही नहीं, बिल्कुल देख सकते हो आप एक रिस्पेक्टिफुली डाउन ट्रेंड था। तो MARKET में कुछ भी नहीं करना था, ना कोई ज़्यादा एनालाइज करनी थी, सिंपल अपनी पुट की पोजीशन बनानी थी और जहाँ ट्रेंड लाइन को फॉलो करे वहाँ कॉल के ऑप्शन बनाने थे और अपनी प्रॉफिट को लेकर एग्जिट कर देना था। कहीं से भी कुछ ज़्यादा वगैरह पीसीआर वगैरह ओपन आई है इंटरेस्ट, इस समय इस ट्रेंडिंग में डाउन ट्रेंड में हमें कुछ भी देखने की जरूरत नहीं थी, सिर्फ ट्रेंड फॉलो करना था, अपनी support रेजिस्टेंस सही रखनी थी और ट्रेंड लाइन ड्रॉ करनी थी। बस इन चार चीज़ों की हेल्प से ये तीनों दिन हमारे अच्छी तरह प्रॉफिट में गए हैं। तो इस तरह के एनालाइज के लिए आप भी हमारे चैनल पर जरूर लाइव स्ट्रीम के साथ, ताकि आपका भी डे अच्छा प्रॉफिट में हो। Thank you. अगर अगर आपको ये वीडियो थोड़ी इन्फॉर्मेटिव लगी हो तो कृपया इसको शेयर कर दें और चैनल को लाइक सब्सक्राइब कर दें।